सैलानियों का जमावड़ा लगा हुआ है, जहां पर भारी संख्या में पर्यटक पहुंच रहे हैं और गुप्तार घाट को सजाने संवारने पर काम किया जा रहा है, जिसको लेकर काफी पर्यटक खुश भी दिखाई दिए। बता दें कि भगवान राम ने गुप्तार घाट पर जल समाधि ली थी।
अयोध्या के गुप्तार घाट में भी सैलानियों के आने का सिलसिला शुरू है, लगातार जारी है। कहाँ से आए भाई साहब आप?
हम यही सदर बाजार कैंट हमारा बगल में पड़ता है, हम वहीं के रहने वाले हैं।
तो आज नए साल मनाने के लिए फैमिली के साथ यहाँ पे?
जी, नए साल में जो है फैमिली।
अयोध्या में तो खुद इतना भव्य और सुंदर है, तो गुप्तार घाट क्यों?
नहीं, गुप्तार घाट में यहाँ पे मतलब हम लोग जब छोटे से थे दो साल के या तो तब से जो है हमें पापा मम्मी जो है हम लोग यहाँ पे मतलब बराबर मेला लगता चला आ रहा है और जो है ये बहुत मतलब मेला भी बहुत भव्य होता है। ये जो है ये अभी इतना एक बजे तक शुरू हो जाएगा और ये जो है अब तो बहुत मतलब योगी जी ने इतना अच्छा काम किया है, यहाँ पे पूरा इतना अच्छा मतलब डेकोरेट कर दिया है, तो पूरे फैजाबाद को, अयोध्या को पूरा कर दिया है।
ये कब से कब तक लगता है मेला?
तो इसलिए जो है यहाँ पे अब यहाँ पे आप बारह बजे तक दो, दो बजे तक रह सकते हो, कोई दिक्कत नहीं, क्योंकि लाइटिंग इतनी अच्छी हो गई है, कोई दिक्कत नहीं।
रात है। कैमरामैन पंकज निगम के साथ सीमा नकवी, Bharat Samachar, अयोध्या। अयोध्या में 22 जनवरी को प्राण प्रतिष्ठा होनी है और पूरे अयोध्या को दुल्हन की तरह सजाया जा जा रहा है। हम इस वक्त गुप्तार घाट में मौजूद हैं। ये राम जन्मभूमि से लगभग 11 किलोमीटर पर पड़ता है। हम दिखा रहे हैं गुप्तार घाट का वो मंदिर, ये यहाँ पर बना हुआ है सरयू के किनारे, जहाँ पर भगवान राम ने आकर जो है वो समाधि ली थी और यहाँ पर वो पहुँचे थे और उसके बाद उन्होंने समाधि ले ली थी और उसके बाद वो दोबारा किसी को नहीं मिले और किसी को नज़र नहीं आए। बहरहाल ये मंदिर तो काफ़ी पुराना है, लेकिन जो घाट है उसमें आप देख सकते हैं कि नवीनीकरण का काम बहुत ज़ोरों पर जो है वो चल रहा है। कई घाट पर आप देख सकते हैं कि जहां पर कभी जो है वो कुछ नहीं हुआ करता था, अब यहां पर कहीं ना कहीं जो है वो तमाम बोट्स देख सकते हैं, सैलानी आप देख सकते हैं बड़ी संख्या में कि वो आ रहे हैं और सैलानी वगैरह यहाँ पे आ रहे हैं। आप देखिए कि किस तरह से पर्यटन विभाग की तरफ से इसको सजाया और संवारा गया है इस घाट को। तो बहरहाल अभी काम यहाँ पर ज़ोरों पर चल रहा है, लेकिन जो पर्यटक हैं वो उनके आने का सिलसिला जारी हो गया है और बड़ी संख्या में यहाँ पे पर्यटक पहुँच रहे हैं। कैमरामैन पंकज निगम के साथ सीमा नकवी, Bharat Samachar, अयोध्या। बंदौ अवधपुरी अति पावनी, सरजू सरी कली कलुष नसावनी। मैं उस सरयू को प्रणाम करता हूं कि जिसने पापों को जो है वो धोने का काम किया है। तो इस वक्त हम सरयू के किनारे मौजूद हैं और हम गुप्तार घाट पर मौजूद हैं। ये सरयू का पावन जल आप देख रहे हैं कि ये एकदम निर्मल नज़र आ रहा है, साफ सुथरा नज़र आ रहा है और सरयू के किनारे गुप्तार घाट पर बड़ी संख्या में सैलानियों के आने का भी सिलसिला जारी है। नए साल का पहला दिन है, लोग यहाँ पर घूमने के लिए आ रहे हैं। पहले गुप्तार घाट की स्थिति कुछ और थी, लेकिन अब ये स्थितियाँ पूरी तरह से परिवर्तित हो गई हैं। गुप्तार घाट लगभग एक किलोमीटर जो है वो तैयार है बनकर और वहाँ पर अभी भी काम चल रहा है। मंदिर का जीर्णोद्धार होगा और साथ ही साथ पूरा गुप्तार घाट आपको हम दिखा रहे हैं तस्वीरें कि बहुत दूर तक इस तरह से सीढ़ियां बनाई गई हैं, पूरा घाट बनाया गया है और लोग यहां पर घूमने के लिए आ रहे हैं। कैमरामैन पंकज निगम के साथ सीमा नकवी, Bharat Samachar, अयोध्या। 22 जनवरी को प्राण प्रतिष्ठा होनी है, उससे पहले तमाम घाटों को सजारा संवारा जा रहा है। इस वक्त हम गुप्तार घाट पर मौजूद हैं। आप तस्वीरों में देख सकते हैं कि यहाँ पे जो घाट पे तमाम चीज़ें हैं वो नज़र आ रही हैं और साथ ही साथ जिस तरह से अयोध्या में सरयू के किनारे आरती की जाती है, अब गुप्तार घाट पर भी आरती की जाएगी। उसके लिए इंतजामात मुकम्मल कर लिए गए हैं, पूरे कर लिए गए हैं और ये आरती स्थल भी यहाँ पर एक बना दिया गया है। ये तस्वीरों में आपको हम दिखा रहे हैं कि लगातार गुप्तार घाट पर काम जारी है, क्योंकि गुप्तार घाट बहुत पौराणिक घाट है और ये मान्यता है कि भगवान राम ने इसी जगह पर आकर समाधि ली थी। बहरहाल ये तैयारियां मुकम्मल हो गई हैं और आज यहाँ पर पर्यटन भी काफ़ी तेज़ी के साथ बढ़ रहा है। आपको हम दिखाएंगे कि किस तरह से सैलानी यहाँ पर आ रहे हैं। बोट बहुत सारे जो है वो रखे लगे हुए हैं यहाँ पर और बारी बारी करके लोग घूमने के लिए जा रहे हैं। आप देखिए कि सरयू में किस तरह से बोट भी जो चल रहे हैं और तमाम इस तरह की अटखेलियाँ करते हुए लोग जो है वो नदी में नज़र आ रहे हैं। ये व्यवस्था भी चाक चौबंद यहाँ पर हो गई है। कैमरामैन पंकज निगम के साथ सीमा नकवी, Bharat Samachar, अयोध्या।
तो वहीं अयोध्या में राजा दशरथ की समाधि के आसपास प्राण प्रतिष्ठा के बाद विकास कार्य किया जाएगा। बता दें कि राजा दशरथ की समाधि पर फिलहाल बहुत कम लोग दर्शन करने के लिए पहुंचते हैं, लेकिन जल्द ही सरकार वहां पर फोर लेन सड़क से लेकर तमाम विकास कार्य करेगी।
अयोध्या में भव्य राम मंदिर का निर्माण हो रहा है और 22 तारीख को प्राण प्रतिष्ठा होनी है। अयोध्या पूरी तरह से सौंदर्यीकरण किया जा रहा है अयोध्या का और साथ ही साथ वहाँ की सड़कें वगैरह भी चौड़ी की जा रही हैं, लेकिन अभी तक उस जगह का विकास नहीं हुआ है जहाँ पे भगवान राम के पिता चक्रवर्ती महाराज दशरथ का जो है वो समाधि स्थल है। आप तस्वीरों में देख सकते हैं उस जगह पर हम आए हैं। हालांकि वहां पर भी जल्द से जल्द जो है वो विकास कार्य शुरू होंगे। फोर लेन सड़क बनेगी, साथ में दुकानें बनेंगी और तमाम चीज़ें सरकार के कार्य योजना में हैं। लेकिन अभी यहाँ पे ना तो उतनी बड़ी संख्या में श्रद्धालु आते हैं और ना ही उतने ज़्यादा यहाँ पर कोई विकास कार्य है जिसके चलते ये जगह मशहूर हो या जो है वो फेमस हो। बात करते हैं यहाँ पर जो पुजारी हैं, उत्तराधिकारी हैं, उनसे बात करते हैं। सर,
यह वह स्थल है जहाँ पे चक्रवर्ती महाराज दशरथ जी का अंतिम संस्कार किया गया है। सबसे पहले तो आपको हम यह बताना चाहेंगे कि जितने श्रद्धालु भक्तगण बाहर से आने वाले हैं वो अयोध्या में श्री राम जन्मभूमि, हनुमानगढ़ी, कनक भवन, दशरथ महल, सरजू स्नान, नागेश्वरनाथ आदि मंदिर दर्शन करने के बाद ही वापस चले जाते हैं। उनको इस चीज़ की जानकारी नहीं है कि और भी अन्य जितने हमारे पौराणिक स्थल हैं वहाँ भी दर्शन करने पहुँच सकें। तो सबसे पहले आप अयोध्या की जो हमारी शास्त्रीय सीमा जो लगभग चौरासी कोस में फैली हुई है और स्कंद पुराण के अनुसार हमारे अयोध्या की जो मूल है वह एक मत्स्य आकार में है। किसी मछली को पूरब पश्चिम दिशा में रख दिया जाए तो मछली का जो मुख वाला हिस्सा है वो है गुप्तार घाट, जहाँ से श्री राम जी परम धाम को गए, वो भी एक हरी है। हृदय क्षेत्र आज अयोध्या शहर में जितने पौराणिक तीर्थ स्थल हैं वो हृदय क्षेत्र है, जहाँ इस समय हम सब खड़े हुए हैं। महाराज दशरथ जी का दाह संस्कार किया गया है, यह पूछ वाला हिस्सा है। दोनों पर होते हैं, एक नंदीग्राम भरत कुंड जहाँ पे भरत जी ने तपस्या किया था, दूसरा मख भूमि जहाँ पे महाराज दशरथ जी ने पुत्र प्राप्ति के लिए यज्ञ किया था। ये हमारे यहाँ की शास्त्रीय सीमा जो अयोध्या की मूल है।
कैमरामैन पंकज निगम के साथ सीमा नकवी, Bharat Samachar, अयोध्या।
तो वहीं अयोध्या में भरत कुंड के सौंदर्यीकरण का काम चल रहा है और आपको बता दें कि भरत कुंड में ही भगवान राम ने वनवास से लौटने वक्त अपने पिता राजा दशरथ का पिंडदान किया था और जब भगवान राम चौदह वर्ष के वनवास पर गए थे तब भरत कुंड के किनारे ही भगवान राम के छोटे भाई भरत तपस्या किया करते थे।
अयोध्या में प्राण प्रतिष्ठा से पहले तमाम कुंडों का सौंदर्यीकरण का काम किया जा रहा है। इस वक्त हम मौजूद हैं भरत कुंड में। ये जो है वो अयोध्या के जो राम मंदिर है वहां से लगभग 16 किलोमीटर की दूरी पर है। आप देख सकते हैं ये अस्त व्यस्त अवस्था में पड़ा कुंड, अब यहाँ पर सौंदर्यीकरण का काम किया जा रहा है और इसके लिए पत्थर वगैरह भी लगाए जा रहे हैं। आगों को इसकी जिम्मेदारी मिली है। आप देख सकते हैं तस्वीरों में कि उधर और भी पत्थर रखे हुए हैं और वो इसी तरह की सीढ़ियां चारों तरफ कुंड के जो है वो बनाई जाएंगी और जल्द से जल्द इस कुंड को साफ सफाई भी करके एकदम निखारा जाएगा। भरत कुंड की खासियत ये बताई जाती है कि जब भगवान राम वनवास के लिए गए थे तो भगवान उनके छोटे भाई भरत ने यहाँ पर जो है वो तपस्या की थी और कई सालों तक उन्होंने यहाँ पर तपस्या किया था। और भरत कुंड में जो है वो सबसे ख़ास बात ये है कि जब भगवान राम लौटे थे पलटकर वनवास से तो उन्होंने अपने पिता राजा दशरथ का यहाँ पर पिंडदान किया था, जिसके वजह से ये जो घाट है, भरत कुंड है, ये पिंडदान की वजह से भी जाना जाता है। इसकी एक खासियत ये भी है कि भगवान विष्णु का जो बायां पांव है उसका एक चिन्ह गया जी में पाया जाता है तो दूसरे का यहाँ पर पाया जाता है। पितृपक्ष में हजारों की संख्या में श्रद्धालु यहाँ इसी घाट पर, इसी कुंड में पिंडदान करने के लिए आते हैं। कैमरामैन पंकज निगम के साथ सीमा नकवी, Bharat Samachar, अयोध्या।
खबरों में।